नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में OPPO Reno11 5G vs Vivo Y200e 5G का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे smartphone की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो 11 5G में 6.39 इंच जबकि Y200e 5G में 6.42 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो 11 5G में 2.93 इंच जबकि Y200e 5G में 2.98 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो 11 5G में 182 ग्राम्स जबकि Y200e 5G में 185.5 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो 11 5G में फ्लेक्सिबल AMOLED जबकि Y200e 5G में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो 11 5G में 20.1:9 जबकि Y200e 5G में 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो 11 5G में 6.7 इंचेस जबकि Y200e 5G में 6.67 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन 11 5G में 1080x 2412px FHD+ और Y200e 5G में 1080x 2400px FHD+ मिलता है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 11 5G में 89.82% जबकि Y200e 5G में 86.83% मिलता है। बात करें PPI density की तो 11 5G में 394 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Y200e 5G में 395 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो 11 5G में 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में टेलीफोटो कैमरा देखने को मिलता है। और Y200e 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा, डेप्थ कैमरा और आखिर में थर्ड कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो 11 5G में 13 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Y200e 5G की बात करें तो उसमें 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं।
अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो 11 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Y200e 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 3 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो 11 5G में माली G68 MC4 जबकि Y200e 5G में Adreno 613 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो 11 5G में MediaTek Dimensity 7050 और Y200e 5G में Qualcomm Snapdragon 4 Gen 2 मिलता है। बात करें रैम की तो 11 5G में 8 GB की रैम मिलती है, जबकि Y200e 5G में 2 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 6 GB 8 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो 11 5G में दो विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 256 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि Y200e 5G में एक ही विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो 11 5G में अप टू 2 टेराबाइट्स जबकि Y200e 5G में अप टू 1 टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो 11 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 29,690 rupees, 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 28,500 रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें Y200e 5G की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 19,999 rupees, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 20,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो OPPO Reno11 5G में 8 फ़ायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है।
जबकि बात करें Vivo Y200e 5G की तो उसमें 8 फायदे और 8 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में 11 5G आगे है। दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Oppo F25 Pro 5G है, दूसरा Tecno Camon 30 5G है, तीसरा Nothing Phone 2a 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Realme 12 Plus 5G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।